हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे date and fig barfi यानी खजूर और अंजीर की बर्फ़ी। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, खासकर बच्चों के लिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए बिना बीज वाली खजूर। खजूर में खुद की इतनी मिठास होती है कि इस मिठाई में आपको चीनी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और हमें चाहिए अंजीर। तो मैंने ये इस तरह की अंजीर ली है, ड्राई, एकदम ड्राइड फिग है ये, तो ये मार्केट से आसानी से मिल जाता है, इसे आप ले लें। तो अब हम इनको पानी में भिगो कर रखेंगे। तो सबसे पहले दस से बारह अंजीर ले लें। इस तरह एक गिलास पानी डालकर इसको साइड में रख दें। और इसी तरह आधा कप खजूर लें या तकरीबन बीस से पच्चीस खजूर लें और इसको भी ऐसे एक बर्तन में डाल दें और ऊपर से एक गिलास पानी डालकर इसको भी दो घंटे के लिए हम इसी तरह भिगोकर रख देंगे। दो घंटे के बाद इन दोनों का पानी निकाल दें और इनको अलग-अलग ग्राइंड कर लें अच्छे से। तो ये मैंने पहले अंजीर को ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड करने के लिए आप दो से तीन चम्मच पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह अब मैंने खजूर का भी ये पेस्ट तैयार कर लिया है। इन दोनों को हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। ये दोनों पेस्ट जो हमने बनाई है वो, थोड़े से हमने नट्स लिए हैं, इसमें आप बादाम, पिस्ता, काजू कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमें एक से दो चम्मच चाहिए होगा देसी घी। तो चलिए अब शुरू करते हैं रेसिपी। एक पैन को गरम करें और उसमें एक चम्मच देसी घी का डालें। जब घी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए तो इसमें हम पहले ये अंजीर का पेस्ट डाल देंगे। मिला दें इसको अच्छे से। फिर इसमें हम ये खजूर का पेस्ट डाल देंगे, इसको भी जल्दी से मिला दें। ध्यान रखें कि इस रेसिपी में इसको ऐसे चलाते हुए ही पकाना है, नहीं तो ये सारा मिश्रण पैन के नीचे चिपक जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर इसी तरह चलाते हुए आप इसको एकदम थिक होने तक पका लें। ये देखिए पाँच मिनट के बाद ये कुछ ऐसे दिखने लगेगा। तो अभी हम इसे और पकाएंगे जब तक ये पूरा थिक नहीं हो जाता।
जैसा कि आप देख रहे हैं, अब ये मिश्रण पूरी तरह से थिक हो चुका है। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो उनको मैंने चॉप कर लिया था, तो ये चॉप किए हुए सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें गए। इसको अच्छे से मिक्स कर दें और गैस का फ्लेम बंद कर दें। फिर एक स्टील की प्लेट को इस तरह देसी घी से ग्रीस कर लें और इस गरम मिश्रण को इस प्लेट में निकाल लें। चम्मच पर देसी घी लगाकर या फिर इस तरह सिलिकॉन के स्पैचुला से इसको आप दबाते हुए एक शेप में ले आएँ, पूरा समतल इसको बना लें अच्छे से। ये देखिए, क्योंकि ये हमें बाद में फिर इस तरह काटने में आसानी होगी। तो इस तरह मैं इसको एक स्क्वायर शेप में ले आऊँगी। ऊपर से इसको थोड़ा सा और गार्निश करने के लिए हम चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। दबा दें इनको। अब इसको हम ठंडा करके फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए और उसके बाद इसको काट के सर्व कर देंगे। Full of energy, carbohydrates and iron, ये बर्फ़ी आप अपने बच्चों को खिलाएं, I am sure ये उनको बहुत पसंद आएगी। आप इसको किसी भी शेप में laddoo या ऑब्लोंग शेप में भी बना सकते हैं। ऐसी और रेसिपीज़ के लिए देखना ना भूलें हॉबी लॉबी। मिलेंगे next week. Till then, bye bye.